सर्कल्स वाले चैप्टर में हम लोगों का एक बहुत ही प्यारा सा सॉल्ड एग्जांपल आज हम लोग डिस्कस करने जा रहे हैं, है ना। अ, इस सॉल्ड एग्जांपल को in the form of result भी अगर आप याद रखें तो वन से टू मार्क्स के एमसीक्यू को सॉल्व करने के लिए ये काफ़ी ज़्यादा आपके लिए हेल्पफुल हो सकता है। बट पहले इस सवाल को समझते हैं कि आखिर ये सवाल क्या है और इसका रिजल्ट हमें क्या याद रखना है, ठीक है। बोल रहा है कि आपके पास अगर एक सर्कल होता और अगर उस सर्कल का सेंटर एक ओ नामक एक प्राणी अगर होता, तो लेट से ये हमारे पास एक सर्कल है और ये इस सर्कल का सेंटर है। अभी एक एक्सटर्नल पॉइंट है टी, ऐसा मैं नहीं कह रही हूँ, ऐसा क्वेश्चन वाला कह रहा है। इस एक्सटर्नल पॉइंट टी से हमने दो टेंजेंट्स बनाई, एक है टीपी एक है टी क्यू। देखो तुम्हारे दिमाग में अब तक मेरे हिसाब से ये चीज़ इम्प्रिंट हो जानी चाहिए, और अगर इम्प्रिंट नहीं हुई है तो पता नहीं भैया तुम किस मिट्टी के बने हो, फिर अलग ही लेवल का सल्यूट बनता है फिर तुम्हारे लिए। जब भी हम किसी भी एक्सटर्नल पॉइंट से दो टेंजेंट्स बनाते हैं तो आपकी बुद्धि तुरंत चलनी चाहिए कि वो दोनों टेंजेंट्स आपस में क्या होंगे, इक्वल। मैं तो तुझे बंद करके आई थी, तू कहाँ से आ गया ऊपर दरवाजा खोल के? देखो मैं रॉबी को नीचे बंद करके आई थी ताकि ऊपर छत पे ना आ सके, ये शैतान प्राणी दरवाजा खोल कर आ गया है। ये, ये, ये सब भी सीख लिए तुम आजकल। खैर तो देखो वो दोनों टेंजेंट्स आपस में क्या होंगी, इक्वल होंगी। तो इस हिसाब से ये वाला टीपी और ये वाला टी क्यू इक्वल है। ये कॉमन सेंस है और कॉमन सेंस ये बात से हम एग्री करते हैं। हमें प्रूव that इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में ये करना है कि प्रूव करो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में कि एंगल पीटीक्यू, अच्छा कहाँ है भाई एंगल पीटीक्यू? एंगल पीटीक्यू का मतलब ये वाला एंगल, दोनों टेंजेंट्स के बीच का एंगल, ध्यान से सुनना ठीक है, दोनों एक्सटर्नल टेंजेंट्स के बीच वाला एंगल, ठीक है, दोनों एक्सटर्नल टेंजेंट्स के बीच वाला एंगल, ओके। ये दोनों एक्सटर्नल टेंजेंट्स के बीच वाले एंगल को, एक मिनट, हाँ हेलो, हाँ हाँ जी बोलिए।
मैम ये ना उजाली के बैग ने गलती से वो भैया का मोबाइल ना लेकर आ उसको रिटर्न करना है मैम उसका एड्रेस प्लीज़ बताएँगे क्या कहाँ है?
मैडम अभी हम लोग तो मैं तो मतलब मेरी तो तबीयत ख़राब है, मैं तो खुद तीन दिन से ट्यूशन नहीं जा रही हूँ।
हाँ हाँ ये बता रही थी हाँ ये बताई थी मैडम ने यहाँ लेकर के।
हाँ। हाँ अभी फ़िलहाल वहाँ अंकित है। मैं अंकित को कॉल कर देती हूँ, वहाँ दो मिनट रुक जाएँगे। आप अंकित को हैंड ओवर कर दीजिए, क्षितिजा मेरी ही घर के पास रहती है, मैं उसको दे दूँगी, ठीक है?
Okay okay thank you ma'am.
जी, मैं क्षितिजा की मम्मी को इन्फॉर्म कर देती हूँ।
Okay.
ठीक, जी। दो मिनट रुकोगे, एक बंदा दूसरे बंदे का फ़ोन उठा के लेकर आ गया है, ठीक है? अरे गुंजाली ना गलती से क्षितिजा का फ़ोन ले गई है, तो कैसे? हाँ। अच्छा। अच्छा तो एक मिनट, गुंजाली की मम्मी अभी रिटर्न आ रही है फ़ोन ड्रॉप करने के लिए। वो निकल चुकी हैं घर से, ठीक है? तो उनसे कलेक्ट कर लेना फ़ोन और क्षितिजा अपनी घर के पास रहती है, ठीक है? उसको शाम को अपन दे देंगे, ठीक है? हाँ। यार तुम लोगों की क्लास के बीच में <clears throat> hello, हाँ मैम उर्वशी बात कर रही हूँ। हाँ मैम क्षितिजा का जो मोबाइल है ना, वो एक गुंजाली नामक एक लड़की गलती से ले गई थी, तो उसकी मम्मी अभी ट्यूशन में मोबाइल ड्रॉप कर रही हैं, ठीक है? तो आप फ़ोन या तो कल जब क्षितिजा मॉर्निंग में आएगी तब भी मैं उसको हैंड ओवर कर सकती हूँ, या फिर जैसा कि मुझे ऐसा पता है कि आपका घर और मेरी मम्मी का घर आसपास ही है, नियर बाई ही है, तो शाम को मैं आपको एक सूटेबल टाइमिंग पे आप जब कहें कॉल कर दूँगी और फिर मैं आपको हैंड ओवर कर दूँगी, ठीक है? ठीक है, तो अगर
Madam scholarship का फॉर्म कब भरना है?
आप भर दीजिए अगर ओपन है वेबसाइट तो अभी, ठीक है ना?
आज की लास्ट डेट है वैसे।
हाँ अगर ओपन है तो आप भर दीजिए, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। अच्छा उसमें जब आप बोलेंगे मुझे कॉल कर दीजिएगा, मैं एक मीटिंग स्पॉट अपना डिसाइड करके मैं आपको फ़ोन दे दूँगी, ठीक है? जी। चलो आगे बढ़ते हैं। तो दोनों एक्सटर्नल टेंजेंट्स के बीच वाला जो एंगल होता है वो ये प्रूव करने को कह रहा है कि वो टू टाइम्स होगा एंगल ओ पी क्यू के, ठीक है? वो टू टाइम्स होगा एंगल ओ पी क्यू के। तो अब भाई एंगल ओ पी क्यू कहाँ है? यहाँ तो कोई एंगल ओ पी क्यू है ही नहीं। तो ओ पी क्यू एंगल दिखने के लिए आपको ओ पी क्यू को ड्रॉ करना पड़ेगा। तो ओ पॉइंट से आपने पी पॉइंट ड्रॉ किया। अच्छा यार ये कलर अच्छा नहीं है, ठीक है। ओ पॉइंट से आपने पी पॉइंट को ज्वाइन किया, ओ पॉइंट से आपने क्यू पॉइंट को ज्वाइन किया।
बढ़िया। तो क्या ये हम लोगों का एंगल ओ पी क्यू है? एंगल ओ पी क्यू का मतलब होता है ओ से लेकर पी और फिर पी से लेकर क्यू। तो ओ से लेकर पी ये तो मुझको दिख गया, लेकिन पी से लेकर क्यू की रोड टूटी हुई है, तो इसका मतलब ये रोड आपको बनानी पड़ेगी। तो इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में सिर्फ ओ पी और सिर्फ ओ क्यू को ज्वाइन करने से नहीं होगा, आपको इस पी क्यू को भी ज्वाइन करना पड़ेगा। तो आपको ये प्रूव करना है कि दोनों टेंजेंट्स के बीच वाला एंगल, ठीक है, दोनों टेंजेंट्स के बीच वाला एंगल टू टाइम्स होगा किस वाले एंगल के, ये वाले एंगल के। ज़रूरी नहीं है कि पेपर में ये वाला एंगल पूछा जाता, ये वाला एंगल भी पूछा जा सकता था, ये वाला एंगल भी पूछा जा सकता था, ठीक है, दोनों में से कोई भी एंगल बोला जा सकता था। बट मैडम इस एंगल को कहेंगे क्या? आप इसे कह सकते हो टू टाइम्स होगा radius and point of contact को ज्वाइन करने वाली लाइन। थोड़ा हिंदी भाषा आ रही है बट याद रखने का तरीका कुछ तो बनाना पड़ेगा ना। ज्वाइन करने वाली लाइन का एंगल, ठीक है, रेडियस और अगर आपने पॉइंट ऑफ कांटेक्ट को ज्वाइन कर दिया है, ठीक है, तो उस रेडियस और उस पॉइंट ऑफ कांटेक्ट को ज्वाइन करने वाली लाइन के बीच के एंगल का अगर आप डबल करोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, टेंजेंट के बीच वाला एंगल मिल जाएगा। ठीक है, आपको टेंजेंट्स के बीच वाला एंगल मिल जाएगा। ये वाला कंसेप्ट आपको इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में प्रूफ करना है और ये इतना इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है कि आपको इस कंसेप्ट को याद भी रखना है। ठीक है, अच्छा, तो अभी हम लोग थोड़ा सा नीचे आ जाते हैं डायग्राम में। इस पर्टिकुलर क्वेश्चन को अगर मुझे प्रूफ करना है तो प्रूफ करने के लिए मुझे कुछ अपने लॉजिक्स, कुछ रीजंस देने पड़ेंगे। बट ये सारी चीज़ें प्रोवाइड करने से पहले हम लोग मूव करते हैं इसके गिवन डेटा में। तो गिवन डेटा क्या है कि O is the centre of the circle. O क्या है, आप लोगों के सर्कल का सेंटर है। ये हो गया हमारा पहला गिवन डेटा। दूसरा गिवन डेटा हमारा ये है कि टीपी, ठीक है, and T Q are tangents from external point. ठीक है, ये क्या है, आप लोगों के टेंजेंट्स हैं, कहाँ से, एक्सटर्नल पॉइंट से। अच्छा ठीक है, तो ये हम लोगों के टेंजेंट्स हो गए एक्सटर्नल पॉइंट से। ओके डन। ठीक है, और हम लोग ये भी जानते हैं कि अगर टेंजेंट एक्सटर्नल पॉइंट से बने तो इसका मतलब टीपी और टी क्यू आपके क्या होंगे, कॉन्ग्रुएंट। अब मैं मुझे प्रूफ क्या करना है, मुझे प्रूफ ये करना है कि दोनों टेंजेंट्स के बीच वाला एंगल यानी कि एंगल पी टी क्यू ये टू टाइम्स होगा किसके, रेडियस और उस पॉइंट ऑफ कांटेक्ट को ज्वाइन करने वाली लाइन के, ठीक है, जो कि है एंगल ओ पी क्यू।
बढ़िया। और ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ एंगल ओ पी क्यू, हो सकता है कल को ये नीचे वाला एंगल ओ क्यू पी भी पूछा जा सकता है, क्योंकि वो दोनों ही एंगल आपके इक्वल रहेंगे। अगर आप ध्यान से देखें तो वो एक आइसोसेलेस ट्रायंगल है, और आइसोसेलेस ट्रायंगल अगर वो है तो वो दोनों ही एंगल आपस में इक्वल रहेंगे। अच्छा, अब आती है बात कंस्ट्रक्शन की। तो इस पर्टिकुलर चीज़ को प्रूव करने के लिए हम लोगों ने क्या किया, हम लोगों ने सबसे पहले तो यहाँ पे ओ पी को ज्वाइन किया, ओ क्यू को ज्वाइन किया एंड हम लोगों ने यहाँ पे पी क्यू को ज्वाइन किया। तो किसी भी क्वेश्चन को सॉल्व करने की जो सबसे ज़्यादा प्राइमरी स्टेप होती है, वो प्राइमरी स्टेप क्या होती है? आप डायग्राम बनाते हो, आप गिवन टू प्रूव कंस्ट्रक्शन वगैरह लिखते हो, वो हम लोगों ने उतना कर दिया, वो चीज़ हम लोगों की क्या हो गई, सॉल्व हो गई। बढ़िया, अच्छा ठीक है, बढ़िया है। अब हम लोगों को इस क्वेश्चन को आगे अप्रोच करना है कि अब मैडम आप इस क्वेश्चन को कैसे करेंगी सॉल्व। ठीक है, तो देखो सबसे ज़रूरी चीज़ या सबसे इम्पोर्टेंट स्टेप्स की तरफ मूव करते हैं। हम इस पर्टिकुलर क्वेश्चन से क्या-क्या जानकारियाँ एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं। सबसे पहली जानकारी आप जो यहाँ से एक्सट्रैक्ट कर सकते हो वो ये कि वो टेंजेंट टीपी और टेंजेंट टी क्यू आपकी इक्वल है। क्यों? क्योंकि वो एक्सटर्नल पॉइंट से ड्रॉ हुई है। ये तो एक फैक्ट है। तो हम लोग यहाँ लिख सकते हैं कि हम लोगों का सेक टीपी कॉन्ग्रुएंट होगा आपके सेक टी क्यू के, और इसका रीज़न आप लोगों ने क्या दे दिया, गिवन दे दिया। ठीक है, इसका रीज़न आप लोगों ने क्या दे दिया, गिवन दे दिया। मतलब ट्रायंगल टी पी क्यू में आपका टी पी और टी क्यू ये दोनों इक्वल है। ठीक है, ट्रायंगल टी पी क्यू में आपका टी पी और आपका टी क्यू इक्वल है। अब जैसा कि तुम लोगों ने नौवीं कक्षा में ये चीज़ अपने पास बहुत बार सुनी होगी ट्रायंगल चैप्टर में कि अगर किसी भी एक ट्रायंगल के दो साइड्स इक्वल हो जाती हैं, किसी भी एक ट्रायंगल में अगर दो साइड्स इक्वल हो जाती हैं तो आप वहाँ पे क्या लगा सकते हो, isosceles triangle theorem. Isosceles triangle theorem क्या कहता है? आइसोसेलेस ट्रायंगल थ्योरम ये कहता है कि फिर उन दोनों के अपोजिट एंगल्स भी क्या होंगे, इक्वल होंगे। ठीक है, फिर उन दोनों के अपोजिट एंगल्स भी क्या होंगे, इक्वल होंगे। जैसे ट्रायंगल टी पी क्यू में अगर मैं इस वाले एंगल को ध्यान से सुनना, यहाँ से लेके सिर्फ इतना एंगल, ठीक है, सिर्फ इतने एंगल को अगर मैं अपना एंगल नंबर वन कहूँ और अगर मैं इतने एंगल को अपना एंगल नंबर टू कहूँ, तो ये जो पर्टिकुलर कन्वर्स होता है आइसोसेलेस ट्रायंगल थ्योरम का, ये कहता है कि अगर टीपी टीक्यू के इक्वल है तो उनके अपोजिट एंगल्स भी इक्वल होंगे, यानी कि I can say that कि एंगल टू कॉन्ग्रुएंट है एंगल वन के, है ना, ये हम लोग कह सकते हैं। मैडम इससे फ़ायदा क्या हुआ आपको? पता नहीं क्या फ़ायदा हुआ, लिख के रख लिया है, देखते हैं आगे क्या काम आ सकता है। अच्छा ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। और क्या इन्फॉर्मेशन है हमारे पास? सर्कल में दो चीज़ें आपको हमेशा पता होनी चाहिए, एक्सटर्नल पॉइंट से टेंजेंट्स इक्वल होती हैं, और दूसरा आपको ये पता होना चाहिए कि रेडियस और टेंजेंट एक दूसरे के परपेंडिकुलर होते हैं। ये दो चीज़ें बहुत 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 ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं, एक्सट्रीमली इम्पॉर्टेंट। अगर आप कभी भी इन चीज़ों को भूल गए तो बस फिर तो अपन भूल ही जाओ कि मैथ्स बना पाएंगे। अच्छा चलो ठीक है, अब मुझे एक बात बताते हैं, एक काम करते हैं, इसको एंगल नंबर थ्री दे देते हैं पिद्दी को, इस पिद्दी को एंगल नंबर फोर दे देते हैं, ठीक है, इस पिद्दी को एंगल नंबर थ्री दे देते हैं और उस पिद्दी को एंगल नंबर फोर दे देते हैं। अच्छा चलो ठीक है, दे दिया। फिर अब क्या, अब देखो जैसा कि तुम जानते हो कि अगर मैं तुमसे पूछूं कि ये जो एंगल टीपीओ है, टीपीओ मतलब यहाँ से लेके यहाँ तक, यहाँ से लेके यहाँ तक, ये कंप्लीट एंगल कितने डिग्री का है, तो तुम बोलोगे मैडम ये कंप्लीट एंगल 90 डिग्री का है, क्योंकि वो टीपी टेंजेंट है और वो ओपी आप लोगों का रेडियस है, बराबर। सिमिलरली अगर मैं तुमसे पूछूं कि ये कंप्लीट एंगल टी क्यू ओ ये कितने डिग्री का है, तो आप क्या कहोगे कि मैडम ये वाला एंगल आप लोगों के अगेन 90 डिग्री का है, क्योंकि टी क्यू टेंजेंट है और ओ क्यू आप लोगों का क्या है, रेडियस है, है ना। तो ऐसे केस में हम लोग अगर यहाँ पे स्टेटमेंट लिखें कि रेडियस परपेंडिकुलर टू टेंजेंट वाला, तो एंगल टी पी ओ और आपका एंगल टी क्यू ओ ये दोनों आप लोगों का कितना डिग्री का आ जाएगा, 90 डिग्री का आ जाएगा। और इसका हम लोग यहाँ रीज़न दे सकते हैं क्या, टेंजेंट परपेंडिकुलर टू रेडियस, ठीक है, टेंजेंट क्या है, रेडियस के परपेंडिकुलर, ठीक है। इससे फ़ायदा क्या हुआ, इससे फ़ायदा ये हुआ कि जैसा कि डायग्राम देख के हमको समझ में आ रहा है कि एंगल टी पी ओ बनता कब है, angle T P O angle one and angle three दोनों को ऐड करके बनता है। तो मैं यहाँ पे लिख सकती हूँ कि देखिए ठीक है, एंगल टी पी ओ की वैल्यू 90 डिग्री है और एंगल टी पी ओ आपके एंगल वन प्लस एंगल थ्री को देखकर मतलब ऐड करके बन रहा है। So therefore angle one plus angle three की वैल्यू को हमने कितना ले लिया, 90 डिग्री।
सिमिलरली आप लोगों को एंगल टी क्यू ओ ये कितना दिया है? 90 डिग्री, है ना? और अगर मैं डायग्राम को देखूँ तो डायग्राम को देख के समझ में आ रहा है कि एंगल टी क्यू ओ बनता कैसे। तो angle T Q O two और फोर इन दोनों को ऐड करके बन रहा है। तो आप यहाँ लिख सकते हो कि angle two plus angle four is equals to कितना degree? Equal to 90 degree. But madam इससे अगेन फ़ायदा क्या हुआ? फ़ायदा तो आपने कुछ बताया ही नहीं। तो मुझे भी नहीं पता कि इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में अभी तक मुझे क्या फ़ायदा हुआ, क्या नुकसान हुआ। मैं इसे सॉल्व करती जा रही हूँ। देखते हैं सॉल्व करते करते हम लोग कहाँ तक पहुँचते हैं, है ना। जितनी जानकारी मुझे है मैं उतनी जानकारी तुम्हें देती जा रही हूँ कि ठीक है मैं इस सवाल को ऐसे अप्रोच कर रही हूँ, मैं इस सवाल को ऐसे अप्रोच कर रही हूँ। रट थोड़ी ना रहे यार मैथ्स हम लोग, फिर हमें भी तो ना पता है कि ये सवाल कैसे सॉल्व होगा। अच्छा अब क्या करें, अब हमारी गाड़ी फिर अटक गई, अब तो हम लोग फिर अटक गए। अच्छा फिर देखो एक और कॉल आ गया है मुझे। हेलो, हाँ मैम बोलिए।
हेलो। मैम सर वहाँ नहीं है क्या?
है ताला लगा है क्या वहाँ पे?
नहीं, दरवाजे पे ताला।
हाँ मैम फिर ऊपर होंगे वो, मैं बोल देती हूँ नीचे आने के लिए।
आपका घर यहीं आसपास है तो
नहीं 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 नहीं, आप बहुत घूम जाएँगे, बहुत अंदर है। मैं बोल देती हूँ अंकित नीचे आ जाएँगे, ठीक, मैं बोल देती हूँ। हे राम भगवान। हेलो, हाँ गुंजाली की मम्मी नीचे आ गई हैं, ठीक है। हाँ अब देखो, अब जैसे हम लोगों ने पहली बार ट्रायंगल टी पी क्यू में आइसोसेलेस ट्रायंगल थ्योरम लगाया, तुम्हें नहीं लगता ये जो पिद्दी सा ट्रायंगल है ये ब्राउन कलर का, इसमें भी हम आइसोसेलेस ट्रायंगल थ्योरम लगा सकते हैं, है ना, ओ पी क्यू में। क्यों मैडम इसमें आप क्यों लगा सकते हो? चलो अपन इस पे भी बातचीत करते हैं। तो आपने अगर ट्रायंगल ओ पी क्यू को ऑब्जर्व किया, ध्यान से देखा, तो आपको ये पता चला यार ओ पी और ओ क्यू तो वहाँ पे रेडियसेस हैं, है ना। उस ट्रायंगल में आप ये कह सकते हो कि आपका सेक ओ पी जो है वो कॉन्ग्रुएंट है किसके, सेक ओ क्यू के, और इसका आप रीज़न दे सकते हो ये रेडाई ऑफ सेम सर्कल, ये सेम सर्कल के क्या है, रेडियस है। और जैसा कि अभी हम लोगों की बातचीत हुई थी कि अगर कभी भी किसी भी पर्टिकुलर ट्रायंगल में दो साइड्स अगर इक्वल होती हैं तो आप वहाँ पे क्या लगा सकते हैं, आइसोसेलेस ट्रायंगल थ्योरम। तो अगर मैं इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में आइसोसेलेस ट्रायंगल थ्योरम लगाऊँ तो ओपी के अपोजिट वाला एंगल और OQ के अपोजिट वाला एंगल भी इक्वल होंगे। तो ओपी के अपोजिट में कौन है आप लोगों का फोर, और OQ के अपोजिट में कौन है थ्री। सो आप देयरफॉर लिख सकते हो angle four is congruent to angle three.
ठीक है, आप क्या लिख सकते हो, angle four is congruent to आपका एंगल नंबर थ्री। अच्छा ठीक है, ओके लिख दिया। इससे फ़ायदा क्या हुआ, देखते हैं क्या फ़ायदा हुआ। अच्छा ओके, ये हो गई तीन स्टेप। पहली स्टेप में हमने ट्रायंगल टीपीक्यू में आइसोसेलेस थ्योरम लगाया, दूसरी स्टेप में हमने वो 90 डिग्री के थ्रू दो इक्वेशंस क्रिएट कर ली, तीसरी स्टेप में जो पीछे वाला ट्रायंगल था उसमें हम लोगों ने अगेन एक बार आइसोसेलेस ट्रायंगल लगाया। अब हम लोगों को चौथी स्टेप मतलब नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है या क्या करना चाहिए जिससे हमारा क्वेश्चन प्रूफ हो जाए, है ना। तो ऐसे केस में देखो ये वाला जो आपका ट्रायंगल है ना, ये बड़ा सा ट्रायंगल, ये बड़ा सा ट्रायंगल, ये देखो जो अभी मैं ग्रे कलर से शेड कर रही हूँ, रॉबी चुप हो जाओ, ठीक है। ये जो ग्रे कलर का ट्रायंगल है, मैं इस ग्रे कलर के ट्रायंगल टी पी क्यू में एंगल सम प्रॉपर्टी लगाना चाहती हूँ, ठीक है। क्यों लगाना चाहते हैं यार, क्वेश्चन को सॉल्व करना है, कुछ तो करना पड़ेगा ना फिर। अच्छा ठीक है, तो एंगल सम प्रॉपर्टी होती क्या है किसी भी ट्रायंगल में? एंगल सम प्रॉपर्टी का मतलब होता है तीनों एंगल का एडिशन ट्रायंगल के अंदर प्लस इक्वल टू 180। तो टीपीक्यू में टोटल तीन एंगल्स हैं, एक का नाम है वन, एक का नाम है टू और एक का नाम है पीटीक्यू। उसको हमने कोई नंबरिंग वगैरह नहीं की। तो angle P T Q plus angle one plus angle two equal to आपका 180। अब देखो हमको जो टू प्रूव करना है उस टू प्रूव में हमको पी टी क्यू तो चाहिए, लेकिन हम लोगों को गलती से भी एंगल वन नहीं चाहिए और एंगल टू भी नहीं चाहिए। हमें एंगल वन और एंगल टू नहीं होना, फालतू का टाइम पास है यार, एंगल वन एंगल टू। हमें एंगल वन और एंगल टू के बदले में कुछ और चाहिए, समथिंग एल्स, है ना। हमें ये नहीं चाहिए जो आप ये लिख कर दे रहे हो, ये नहीं चाहिए हमें। We don't want this, we don't want this. ये मैंने कैसे डिसाइड किया कि हमको ये नहीं चाहिए? मैंने टू प्रूव को देखा, मैंने मेरे टू प्रूव को देखा, मेरे टू प्रूव में मुझको दिखा कि भाई पी टी क्यू के साथ O P Q, O P Q ये चलेगा, बट पी टी क्यू के साथ एंगल वन और एंगल टू इनका कॉम्बिनेशन नहीं होना। तो अब आखिर हम ऐसा क्या करें कि एंगल वन और एंगल टू इन दोनों को हटा दे? बताओ ऐसा क्या करूं कि एंगल वन और एंगल टू ये दोनों हट जाएं, कि हटो यार तुम लोग यहाँ से। तो जैसा कि हम लोग ऑलरेडी ऊपर प्रूव कर चुके हैं कि एंगल वन और एंगल टू आपस में इक्वल है, है ना। इक्वेशन नंबर वन में हमने ऑलरेडी प्रूव किया है। तो आप एंगल वन की जगह एंगल टू लिखो या एंगल टू की जगह एंगल वन लिखो, it doesn't matter, क्योंकि दोनों आपस में इक्वल है। तो मैंने नेक्स्ट स्टेप में क्या किया, मैंने नेक्स्ट स्टेप में बड़े ही प्यार से एंगल वन जो था उसको वैसे का वैसा ही रखा, लेकिन मैंने एंगल टू को रिप्लेस कर दिया एंगल वन से, ठीक है, मतलब पूरी इक्वेशन में सिर्फ और सिर्फ एंगल वन है अभी मेरे पास, और इसका रीज़न दे दिया फ्रॉम वन। और ऐसा हम आसानी से क्यों कर सकते हैं? क्योंकि एंगल वन और एंगल टू आपस में इक्वल है। अच्छा चलो इतना भी कर दिया, एंगल वन और एंगल वन ऐड होकर हो गए two times of angle one. लेकिन अभी भी हमारा सवाल सॉल्व नहीं हुआ। क्यों? क्योंकि हमें पीटीक्यू के साथ एंगल वन नहीं चाहिए। मुझे पीटीक्यू के साथ अकॉर्डिंग टू टू प्रूव मुझे ओपीक्यू चाहिए। ओपीक्यू का मतलब है angle three, we need this, हमें एंगल थ्री चाहिए। तो एक बात मुझे बताओ, क्या मैं ऐसा कुछ कर सकती हूँ कि एंगल वन चला जाए और उसके बदले में एंगल थ्री आ जाए? क्या हम ऐसा कुछ कर सकते हैं? तो तुम बोलोगे बिल्कुल कर सकते हैं। ये देखो, हमने यहाँ पे ये चीज़ डिराइव करके रखी है कि angle one plus angle three ninety degree के बराबर होता है, है ना, हमने ये चीज़ डिराइव करके रखी है। सो देयरफॉर आप यहाँ पे एंगल वन को 90 माइनस एंगल थ्री लिख सकते हो, इसे आप अपनी इक्वेशन नंबर टू दे सकते हो। और यहाँ पे जो ये आप लोगों का एंगल वन जो आपने लिख के रखा है, इस एंगल वन की जगह पर आप लिख सकते हो 90 माइनस एंगल थ्री और इसको फिर सॉल्व कर सकते हो। तो अब कुछ भी नहीं बचा है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन में, तुम ध्यान से देखो, two into ninety one eighty हो जाएगा, minus two times of angle three equal to one eighty हो जाएगा। दोनों तरफ वन एटी वन एटी है, कैंसिल आउट हो गया। So therefore angle P T Q आपका टू टाइम्स हो जाएगा एंगल थ्री के। और अगर हम ध्यान से ऑब्जर्व करें तो हमने हमारे डायग्राम में एंगल थ्री को एंगल ओ पी क्यू कहा है, और I think आपको यही आपके क्वेश्चन में प्रूव भी करना था कि P T Q equal to two types of angle O P Q हो जाए, हैंस प्रूव्ड। अगर कल को इस सवाल में ओ पी क्यू के बदले वो नीचे वाला एंगल फोर प्रूव करने को कहता तो क्या हम कर लेते? बिल्कुल कर लेते। इतने प्रूफ तक हम आते और बाद में हम ये लिख देते कि हमारा एंगल थ्री और एंगल फोर आपस में इक्वल है, तो थ्री की जगह फोर और आगे आ गया हमारा एंगल जो भी नेक्स्ट है ओ क्यू पी, खत्म। तो ये बहुत ही प्यारा सा सॉल्ड एग्जाम्पल था। मैं अगर एग्जाम पेपर में एग्जाम क्वेश्चन में पेपर सेट करूँ तो मैं तो डेफिनेटली आपको यही वाला सवाल दूँ। इस सवाल को देने का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सा रीज़न ये भी है क्योंकि ये सॉल्ड एग्जाम्पल है and students generally solved examples को क्या कर देते हैं, इग्नोर कर देते हैं। उनका एटीट्यूड कैसा चलता है कि सिर्फ, अ, N C E R T के पीछे की जो एक्सरसाइजेज हैं उनको रट्टा मार लो, उन्हें कर लो और सॉल्ड एग्जाम्पल को छोड़ दो। तो देयरफॉर ये आप लोगों का एक प्लस पॉइंट, ठीक है, बन सकता है अगर आप सॉल्ड एग्जाम्पल करते हो तो। दूसरा, ये इतना इंपॉर्टेंट है कि इससे आप लोगों का वन मार्क का क्वेश्चन क्रिएट हो सकता है। जैसे कि क्या क्वेश्चन आपका क्रिएट हो सकता है? सबसे पहला क्वेश्चन आपका ये क्रिएट हो सकता है, लेट से वन मार्क के एमसीक्यू के लिए, कि ये वाला एंगल आपको 60 डिग्री दे दिए और आपको ये वाला एंगल पूछे हैं, और अब आप सोचें कि अरे यार ये कैसे हम कैलकुलेट करें, तो तुरंत ये रिजल्ट आपके दिमाग में आना चाहिए कि टेंजेंट के बीच वाला एंगल डबल होता है किसके, रेडियस और उस कॉर्ड के बीच वाले एंगल के, है ना। तो अगर आपको ये रिलेशनशिप पता है तो आप पिद्दी से एंगल निकाल सकते हो। हो सकता है कल को आपको वो एंगल ही ना पूछे, हो सकता है आपसे ये वाला एंगल पूछ ले, तो ये भी तो वही एंगल है मैडम, क्या बात कर रहे हो। हो सकता है ये दोनों ही ना पूछे, हो सकता है ये तीसरा वाला पूछ ले, फिर आप क्या करोगे। तो इस कंसेप्ट का यूज करके पहले ये दो पिद्दी पिद्दी एंगल निकालेंगे, फिर एंगल सम प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करके फिर ये वाला एंगल निकाल लेंगे, खत्म। हो सकता है वो वाला एंगल ही ना पूछे, उसके पीछे वाला ये एंगल पूछ ले, हेलो, फिर क्या करेंगे। तो पहले उसी प्रॉपर्टी का, उसी रिजल्ट का प्रयोग करके पिद्दी पिद्दी से दो एंगल निकालेंगे, फिर एंगल सम प्रॉपर्टी का इस्तेमाल करके ये बीच वाला एंगल ओ निकालेंगे, फिर रिफ्लेक्स वाले कंसेप्ट का प्रयोग करके जो कि नाइन्थ क्लास में हम करते थे उसका प्रयोग करके हम ये पीछे का निकाल लेंगे। तो पूछा कुछ भी जा सकता है, मैं बता दूं तुमको, ठीक है, बस आपको ये रिजल्ट याद होना चाहिए। और अगर मैं टेस्ट पेपर अभी लूंगी ना तो उसमें मैं ये सवाल तो मैं डेफिनेटली डालूंगी, क्योंकि मुझको ये पर्सनली इस तरीके के सवाल फ्रेम करना काफ़ी पसंद है कि अगर आपकी किताब में कोई चीज़ है तो उसी किताब से बनी हुई चीज़ का सवाल फ्रेम कर दिया जाए, ठीक है। ओके, तो फिलहाल इस डिस्कशन को अभी हम लोग रुकते हैं और इसी के साथ साथ हमारा सर्कल्स चैप्टर कंप्लीट होता है। एक भी ऐसा क्वेश्चन या एक भी ऐसा सॉल्व एग्जाम्पल नहीं है जो मैंने सर्कल चैप्टर का छोड़ा है, बट स्टिल ना ही ऐसा कोई थ्योरम है, ना ही ऐसा कोई रिजल्ट है। एक एक चीज़ मैंने इसकी पूरी कराई है, बट स्टिल अगर आपको ऐसा लगता है कि कुछ चीज़ें इसमें से पेंडिंग है या कुछ सवाल तुम्हें ऐसे लगते हैं कि नहीं नहीं मैम ये देखिए ये सवाल मेरे को एक्स्ट्रा में पता है, आप इसको भी डिस्कस कर दीजिए, तो do inform मी, ठीक है। मैं और भी सर्कल के एक्स्ट्रा क्वेश्चन डिस्कस करूंगी अगर मुझे ऐसा लगता है कि नहीं यार ये सवाल इंपॉर्टेंट है, ये इनको आना चाहिए, तो वो मैं पर्सनली खुद डिस्कस करूंगी। बट अगर तुम्हारे पास कुछ ऐसा है तो तुम भी शेयर करो ताकि तुम्हारा भी ज्ञान बढ़े, मेरा भी बढ़े और बाकी।